हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं neo world tech YouTube channel. दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी गुड न्यूज है क्योंकि भारतीय डाक विभाग की ओर से दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए बम्पर भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पोस्ट ऑफिस की बम्पर भर्ती के बारे में। दोस्तों, ये जो भर्ती निकाली जा रही है बिना परीक्षा के सीधी भर्ती होने जा रही है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको पोस्ट ऑफिस में एक सरकारी नौकरी मिले, वो भी बड़े ही आसानी से बिना परीक्षा के, तो दोस्तों इस भर्ती के लिए आवेदन जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर यहां पर एग्जाम नहीं हो रही है तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, कौन-कौन से स्टूडेंट जो है एलिजिबल हैं, आवेदन कब से कब तक चलेंगे और किस प्रकार आपको अप्लाई करना होगा। सारी जानकारी के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आप सभी से शिकायत भी रहती है, आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरियों की जानकारी के लिए आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे लाल बटन को दबाएं, घंटी का बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बेल आइकन दबाने पर मिल जाए। और वीडियो को लाइक कीजिएगा, लाइक करने से दोस्तों हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए इसी प्रकार बम्पर भर्तियों की जानकारी लेकर आते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं पोस्ट ऑफिस भर्ती 2021 की। 2021 का बम्पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जो कि बिल्कुल सीधी भर्ती है बिना परीक्षा के। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल ठीक सुना, यहां पर आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी। अगर आप बेरोजगार हैं, 10वीं पास, 12वीं पास या फिर ग्रेजुएट पास है, अगर अभी तक आपके पास में कोई भी सरकारी नौकरी नहीं है, अगर आप चाहते हैं कि बिना एग्जाम के आपको सरकारी नौकरी मिले, तो इस भर्ती के लिए आवेदन जरूर कीजिएगा। जी हां दोस्तों, यहां पर योग्यता क्वालिफिकेशन 10वीं और 12वीं और ग्रेजुएट पास सभी स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। कम से कम क्वालिफिकेशन 10वीं पास होना अनिवार्य है, तो 10वीं पास सभी स्टूडेंट्स आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट जो है 18 से 40 साल है। फॉर्म फीस बिल्कुल फ्री है और ये जो वैकेंसी है मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स के लिए है। चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की इस भर्ती की पूरी जानकारी आपको देते हैं, साथ ही साथ आपको बताते हैं अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों, इस भर्ती की पूरी जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर tips viral buzz dot X Y Z पर। जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे tips viral buzz dot X Y Z, आपको सबसे ऊपर सबसे पहले ये ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी। यहां पर आप जाकर के भर्तियों की जानकारी ले सकते हैं, आवेदन भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जैसा कि आप देख सकते हैं आपके सामने है, और ये रहा ऑनलाइन फॉर्म। आपको ये फॉर्म कैसे भरना होगा ध्यान रखिएगा। इस फॉर्म को भरते समय काफी सारे कैंडिडेट जो हैं गलतियां कर रहे हैं, जिस कारण से उनका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो रहा है। तो दोस्तों, अगर आप नहीं चाहते हैं कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और बताए अनुसार इस फॉर्म को जरूर भरिएगा। चलिए आपको लेकर चलते हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं और आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं पोस्ट ऑफिस गुजरात और कर्नाटका में आई ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस की बम्पर भर्ती की। टोटल वैकेंसी 4270 यहां पर वैकेंसी है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, आवेदन ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं।
सैलरी आपको यहां पर मिल रही है दस हजार से चौदह हजार पांच सौ रुपए पर मंथ और जॉब लोकेशन गुजरात कर्नाटका की है। सिलेक्शन प्रोसेस में दोस्तों यहां पर मैंने आपको बताया शुरुआत में कि यहां पर आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, तो ना ही यहां पर आपकी इंटरव्यू भी होने वाली है। तो यहां पर केवल आपका मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होगा। मेरिट का मतलब कि यह हुआ कि अगर आपके दसवीं में मार्क्स अच्छे हैं तो आपको सबसे पहले जॉब मिल सकती है, ठीक है। तो यहां पर केवल मेरिट के आधार पर ही आपका सिलेक्शन होगा, आपका ना इंटरव्यू होगा ना ही आपका एग्जाम होगा। एज लिमिट जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया कि 18 से 40 साल है और आयु सीमा में छूट लगते हैं रिजर्व कैंडिडेट्स को, ठीक है। तो दोस्तों आपकी उम्र होनी चाहिए 18 से 40 साल और अगर आप एससी एसटी या ओबीसी के कैंडिडेट्स हैं तो 40 साल के बाद में भी आपको आयु सीमा का छूट का बेनिफिट मिल जाएगा। एप्लीकेशन फीस जो है यहां पर अदर कैंडिडेट्स के लिए है सौ रुपए, बाकी रिजर्व कैंडिडेट्स के लिए और फीमेल के लिए जो है नो फीस है, ठीक है। तो यहां पर आप जो रिजर्व कैंडिडेट्स हैं वो बेनिफिट ले सकते हैं बिना फीस के और बाकी जो अदर कैंडिडेट्स है पेमेंट कर सकते हैं ऑनलाइन, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया कम से कम दसवीं पास होना जरूरी है। अगर आप दसवीं के अलावा बारहवीं या ग्रेजुएट पास भी हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन दसवीं बेसिस पे ही आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो मैक्सिमम क्वालिफिकेशन की जानकारी है वो आप ऑनलाइन फॉर्म पर अगर आपसे मांगी जाती है तो आप दे सकते हैं, ठीक है। आवेदन कब से कब तक चलेंगे तो 21 दिसंबर 2020 से 20 जनवरी 2021 तक आवेदन चलेंगे। यहां पर आवेदन करने का लिंक मिल जाएगा, नोटिफिकेशन दोनों ही है आवेदन करने के साथ साथ, तो यहां पर आप क्लिक करके आ जाएंगे ऑनलाइन फॉर्म पे। दोस्तों यहां पर ध्यान दीजिए, फॉर्म भरते समय काफी सा, काफी सारे जो कैंडिडेट्स हैं वो गलती कर रहे हैं, जिस वजह से उनके फॉर्म जो है रिजेक्ट हो रहे हैं। वो गलती ये कर रहे हैं कि जब भी वो फॉर्म भरते हैं तो वो जो है अपनी बारहवीं क्लास या ग्रेजुएट के हिसाब से वो है अपना नाम डाल देते हैं, लेकिन उनको ये, ये नहीं पता कि यहाँ पर साफ साफ बोला जा रहा है कि अगर आपकी दसवीं की मार्कशीट है, दसवीं के जो सर्टिफिकेट है उसमें जो आपका नाम है, आपके पिताजी का नाम है और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वही आपको यहाँ पर डालनी है। तो यहाँ पर आपको एक भी स्पेलिंग आगे पीछे नहीं करनी है, जो आपकी दसवीं की मार्कशीट में है वही आपको यहाँ पर डालनी होगी। जो आपके पिताजी का नाम है दसवीं की मार्कशीट में वही आपको डालना है। आपकी माताजी का नाम डालना है, आपका आधार कार्ड, आपका email ID, date of birth, gender और कम्युनिटी कौन सी है आपकी, एससी एसटी ओबीसी जनरल कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो आपको सिलेक्ट करना है। बस ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको दसवीं की मार्कशीट के बेसिस पे ही अप्लाई करना है। वो दसवीं की मार्कशीट के अकॉर्डिंग यहां पर आवेदन नहीं कर रहे हैं, जिस वजह से उनका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो रहा है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि किस प्रकार आपको अप्लाई करना है, वही प्रक्रिया आपको अपनानी है। साथ ही साथ आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सी बोर्ड से आपने पास आउट की है दसवीं, कौन से सन में की है, वो भी आपको डालना होगा। कि सारी जानकारी आपको देनी है, चेक बॉक्स को राइट करना है, प्रीव्यू करके चेक कर लीजिएगा कि आपने कोई गलती तो नहीं की है, ठीक है। उसके बाद में आप फाइनली फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं और जो डॉक्यूमेंट्स आपसे अपलोड करने के मांगे जाएंगे, फोटोग्राफ, सिग्नेचर, वो आपको नेक्स्ट अपलोड कर देने हैं। और यहां पर अगर आप अनरिजर्व कैंडिडेट्स हैं तो पेमेंट करके आप जो है यहां पर फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। तो सिंपली आपको इसी प्रकार अप्लाई करना होगा। अधिक जानकारी के लिए यह रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन, यहां पर आप जाकर के पूरी वैकेंसी की जानकारी ले सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस यहां पर दिया गया है। तो दोस्तों इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स, कोई भी सवाल है तो कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.